मुझा दोस्तों स्वागत है एक नहीं वीडियो में मैं हूँ ममता धायल अमन धायल केमरे के पीछे और हम है दमेंगो कपल तो आज हम अन्बॉक्सिंग करेंगे इस पड़े सी बॉक्स की इसमें क्या है इसमें डिनर सेट तो इसकी छोटी सी स्टोरी सुनाते हैं पहले हम आपने वीडियो देखा होगा हमारा जो हम सदर बजार म अरपत से गहे थे लेकिन और भूट सारी चीजे लेली सिर्फ डिनर सेट नहीं लिया वह क्यों नहीं लिया क्योंकि उसमें मतलब सारी चीजे मिल रही थी जैसे जो यह वाला बंगवाया है इसमें छे प्लेट हैं बड़ी छोटी और छे कटोरी मुझे सिर्फ इतना ही बोक बोन चाइना और दूसरा था उपल वियर तो बोन चाइना और उपल वियर में क्या डिफरेंस है जो बोन चाइना है उसको बोलता है कि उसके मतलब बोन का कुछ बुरादा होता है किसी मतलब अनीमल की तो वह नोन वेज होता है जो उपल वियर है वो उसी का अल्टरनेट है है बोन चाइना जैसा उसका जो माटीरियल है लेकिन उसके अंदर वो बोन का जो बुराद्दा होता है मतलब वो नहीं है तो वो वेजेटेरियन है तो चलिए इसकी अन्बोक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि यह कैसा आया है तो यह है 18 पीस सेट सेलो अपलवेर आया है पैकेजिंग जो अंदर वाली है काफी सोलिड है तो हमारी प्लेट और कटोरी बोक्स से भार आगी है और यह देखने में बहुती ज्यादा सुन्दर लग रही है विहाल फिलाल तो एक चीज बस चेक करनी है कि कहीं कोई प्रोड़क्ट डेमेज तो नहीं है जब मैं एमेजॉन पर इसके रिव्यू वगेरा पड़ रही थी 30-40% रिव्यू थे उनमें सब में यही लिखा वा था कि उनका प्रोड़क्ट डेमेज है अगर डेमेज होगा तो वो एक्स्चेंज हो जाएगा उसमें कोई दिक्कत नहीं है तो हम एक बार पहले चेक कर लेते हैं बाकी रही प्राइसिंग की बात तो हमने मार्केट से भी कितने में पड़ेगा कितने में नहीं इसी का जो 36 पीस वाला है जिसमें सर्विंग बाउल और स्पून वगरा राइस ट्रे वो सब दिया हुआ है वो भी अवेलेबल है मैं पर तो आपको अगर बड़ा साइस वाला चाहिए जादा पीस वाला चाहिए तो आप वो भी और कर सर्फ ना प्रेगए तो साइड में स्पेस इतना नहीं है आप रोती रख सकते हो जो हमारा जूसरा डिनर सट वोटो आप यहां पे देख सकते हैं तो उसमें हम कतोर में काफी स्पेस बढ़ता है यह थोड़ा मतलब इसका भी बढ़ा है लेकिन हल्किसी यहां से उबरी और साइड में रखके भी खाते हैं लेकिन इसका जो मतलब डिजाइन है वो बहुत सुन्दर है इसका कलर कॉम्बिनेशन है वो भी मस्ता है एकदम सिंपल सोबर और धकड बस इसका लोंग टम रिव्यू हम जब यूज करेंगे उसके बाद बताएंगे क्योंकि एमेजोन पे दो लोगों ने रिव्यूज डाल रखे थे उसमें एक दो लोगों की फोटो में यह भी था जब वो माइक्रोवेव में रखके खाना गरम कर रहे हैं तो उनकी क्रेक हो जाती है बीच में थोड़ी सी तो वो जब हम इसको यूज करेंगे तो पहले दो महीने चार महीने यू झाल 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 अगर आपके डेली यूज में यह नहीं आ रहा है तो यह जो छोटा सा क्यूट सा बोक्स दे रखाए नोने साथ में आप इसमें वापस इसको रख सकते हो ऐसे कैसे स्टोर करके यह ना टूटेंगे ना हिलेंगे यह जो इसका बोक्स है मतलब यह बहुत ही जबरदस्त दिय हुआ है इसमें बिलकुल इधर उधर मूव नहीं होती है और इसको जो रखेंगे तो यह भी मतलब ऐसे पतला सा है तो यह थोड़ी सी जगह में फिट हो जाएगा तो यह चीज मुझे इसकी सबसे बेस्ट लगी आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और अगर कोई आपका क्वेश्चन है तो आप कमेंट बोक्स में कमेंट कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए थैंक्यू सो मच अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए बाबाई